अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel. I hope आप ठीक होंगे और सर्दी से बचे होंगे। आज मैं आपके साथ Our Little Twins का नेक्स्ट पार्ट शेयर करने वाली हूँ। स्टोरी पसंद आए तो like और comment कर दीजिएगा और comment ज़रूर किया करें, मुझे बताया करें कि आपको स्टोरी कैसी लग रही है। और चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe कर लेना और अगर स्टोरी पसंद नहीं आती तो हेट comment मत किया करें, वैसे ही प्यार से बता दिया करें। तो चले हमारी स्टोरी की तरफ चलते हैं। आज इसका सेकंड Last पार्ट है। ल्यूब वो क्या होता है? लैनजैन जो कि मासूमियत से पूछ रहा था और वो शियान ने फिर उसे बताया, लुब्रिकेंट होता है पागल। अच्छा लुब्रिकेंट, अच्छा मुझे पता है वो क्या होता है। और वो शियान अभी कुछ और ही कहने वाला था कि तभी दरवाज़ा नॉक हुआ था। अब कौन है? और अब ये दादू थे जो कि दरवाज़ा नॉक किए ही जा रहे थे। बाहर आओ तुम, उन्होंने वशियान को बोला था और वो अब बाहर चला ही गया था। और लैन सैन जो कि बैठ ही गया था। लुब्रिकेंट, हाँ मुझे पता है, केमिस्ट्री में पढ़ा था मैंने, चलो गूगल से सर्च कर लेता हूँ। उसने लुब्रिकेंट के बारे में पढ़ा था। हाँ ये क्या है, लुब्रिकेंट क्यों यूज़ होता है? हाँ फ्रिक्शन को कम करने के लिए। लेकिन यहाँ पे कौन सी फ्रिक्शन होने वाली है? कौन सी मशीनें आपस में रगड़ खाने वाली थी यहाँ पे, उसे तो कुछ भी नहीं पता। ऑयल है, हाँ तो फिर फ्रिक्शन कम करने के लिए होगा। और फिर उसे याद आया, हाँ याद आ गया, उसकी अकल अब काम करने लग गई थी। उसने वो ऑयल निकाल लिया था। ज़रूर इससे मसाज करते होंगे, हाँ ताकि जब हम डिंग डोंग करें तो हमें दर्द ना हो। बिल्कुल ऐसे ही होगा ये। और ये लुब्रिकेंट ही तो है ना, लुब्रिकेंट के लिए इस्तेमाल होगा। वो अब खुशी खुशी देख रहा था। हाँ उसे पता चल गया, अब कोई मिस्टेक नहीं करेगा। वो अपने हस्बैंड के आने से पहले पहले सारा काम ख़त्म कर लेगा। उसने वो ऑयल लिया था और आप वो अच्छे तरीके से उस ऑयल से अपनी टांगों, बाजुओं और हाँ पूरी बॉडी पे जैसे मसाज ही तो कर रहा था। ये बहुत अच्छा है, स्मेल भी इसकी इतनी अच्छी है, लेकिन थोड़ा स्टिकी स्टिकी है। चलो कोई बात नहीं, अच्छा हो जाएगा। अब मैं एकदम रेडी हूँ और आप देखना बिल्कुल अभी नाराज़ नहीं होंगे। लैन सैन आप खुशी खुशी उस ऑयल से मसाज करके अपनी शर्ट पहन के और शॉर्ट्स पहन के आप बैठ ही चुका था। हाँ अब दोबारा से बार बार नहीं पैंट पहनी जाती उसे और ना ही उतारी जाती है, बहुत मुश्किल है। शॉर्ट्स में ठीक है वो। और वो शान जो के बाहर आप दादू के सामने जैसे कटहरे में खड़ा था। मेरी बात तुम ध्यान से सुन लो, ये कोई तरीका होता है क्या? क्या कर दिया मैंने दादू?
नहीं, ये कोई तरीका है मुझे तुम बताओ। तुमसे छोटे बहन भाई वो प्रेग्नेंट हैं तो मैं भी प्रेग्नेंट हो जाऊं क्या? पागल, प्रेग्नेंट नहीं हो बल्कि उसे प्रेग्नेंट करो। किसे प्रेग्नेंट करूं? अपनी वाइफ को और किसे? दादू प्लीज़, आप क्या ही बोले जा रहे हैं, वो भी छोटा है और पढ़ रहा है, मैं उस पर कोई भी जिम्मेदारी नहीं डालना चाहता। हाँ तो छोटा है तो क्या हुआ, वो उससे दो मिनट छोटा भाई वो बाप बन सकता है, वो क्या पढ़ नहीं रहा? हाँ तो वो बाप ही तो बन रहा है ना, कौन सा उसने बच्चे पैदा करने हैं, और ये कैसे ही पढ़ेगा फिर? आप ऐसे कैसे ही बोल सकते हैं दादू, प्लीज़ ऐसे मत करें, वो अभी ऐसा नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? उसे करना पड़ेगा और तुम करोगे ये सब, मैं कुछ भी नहीं करने वाला। और मैं क्या करूँ, उसे फोर्स करूँ क्या कि बच्चे पैदा करे? वो कोई बच्चे पैदा करने की मशीन है? हाँ होगी। और ये तुम ऐसे क्यों ही बोले जा रहे हो? मुझे तो लगता है ज़रूर तुम में कोई कमी होगी, तभी तो एक महीना हो गया लेकिन मजाल है जो तुम उसके करीब गए हो या फिर तुमने हमें कोई खुशी की खबर सुनाई हो। अरे देखो वो बोलू का नवासा कितना काम करता है, कितना फास्ट है वो। अरे दो हफ्ते के अंदर अंदर ही तो उसने गुड न्यूज़ दे दी थी, और एक तुम हो निकम्मे नालायक, तुम्हें फ़ौज की वर्दी के अलावा कुछ और सोचता ही नहीं है और तुम्हें कोई काम ही नहीं है, कभी उस मशीन गन के अलावा कुछ और भी चला लिया करो। दादू प्लीज़ कितनी ज़्यादा शेमलेस बातें कर रहे हैं, ये ज़रूर नानू की संगत का असर है। कोई बेशर्म बातें नहीं कर रहा, मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ। मुझे अपने ख़ानदान का वारिस चाहिए और तुम दोनों भाइयों के बाद तो तुम्हारे बाप से कोई और बेटा पैदा हुआ नहीं, तो आप सारा काम तुमने करना है। तुम्हारा भाई तो अब उधर की नस्ल बढ़ाएगा तो हमारे घर का क्या होगा? मुझे नहीं पता, मैं बता रहा हूँ, अगर तुमने नहीं किया ना तो फिर देख लेना तुम। अब आप छोड़ेंगे, जाने देंगे तो मैं कुछ करूँगा, और वैसे भी मैं बच्चों के बारे में कुछ नहीं कह सकता। कहीं तुम्हारे साथ कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना? हाँ बताओ मुझे, मैं तुम्हारा इलाज करवा दूँगा। दादू आप ऐसे करीब होके ज़रा राजदारी से बोल रहे थे और वो शान जो सटपटाया गया। क्या बोले जा रहे हैं दादू, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। हाँ तो फिर ठीक हो तो फिर साबित करो ठीक हो। ये क्या बात हुई, एक फौजी हो के तुम कैसे पीछे रह सकते हो? अरे मैं पीछे नहीं हूँ, वो मेरी वाइफ वो पीछे है। हाँ तो बस ठीक है, उसको आगे करो और काम करो अपना जाके। बस मुझे गुड न्यूज़ चाहिए जल्दी से जल्दी, नहीं तो मैं बता रहा हूँ अगर फिर उसमें कोई प्रॉब्लम हुआ तो मैं तुम्हारी दूसरी शादी कर दूँगा। दादू प्लीज़ चुप ही हो जाए, आप कैसे बोल सकते हैं, वो तो आपका कितना लाडला है, आप तो उससे प्यार करते हैं ना। हाँ प्यार करता हूँ, लेकिन मुझे बच्चे चाहिए, मुझे नहीं पता, मुझे बच्चे चाहिए, दादू बोल रहे थे। और वो शान जो क्या अब उनकी तरफ देख रहा था। मुझे बच्चे चाहिए। हाँ तो क्या बाज़ार में बिक रहे हैं जो मैं लेके आ जाऊँ? नहीं, जहाँ से बिक रहे हैं वहाँ से लेके आओ। अब मैं जाऊँ? हाँ जाओ, दफ़ा हो जाओ, यहाँ पे खड़े क्या ही कर रहे हो?
दादू जो कि आप मुंह फुला के जा ही रहे थे और wangxian ने अपना सारी पीट लिया। एक तरफ दादू थे जो कि कुछ ज़्यादा ही ओवर एक्साइटेड और जल्दबाज थे और एक तरफ उसकी पागल बीवी जो बात बात पे जैसे उछल ही पड़ता था और जिसको हर बात पे रोना आ जाता था। हाँ, जो कुछ करने नहीं देता, जिसको बार बार रोने के दौरे पड़ते रहते हैं, वो बच्चा पैदा करके देगा। इतनी सी चीज़ तो उससे बर्दाश्त नहीं होती और इतना बड़ा बच्चा वो क्या ही लेगा। वो बस यही सोचे जा रहा था और अब वो अंदर ही चला गया था। लैनसैन जो कि आप नए हुलिये में रेडी बैठा था। अब ये क्या किया तुमने? कुछ नहीं। मतलब आपने बोला था ना वो लुब्रिकेंट है, तो बस ठीक है, मैंने उसे यूज़ कर लिया, अब मैं रेडी हूँ, आ जाएं आप, बहुत मज़ा आएगा। wangxian जो कि आप खुशी खुशी दोबारा से मैदान में उतर ही चुका था और उसने एकदम से अपना कोट जैसे उतार ही फेंका था और फिर उसके बाजू में दर्द हुआ था और वो आई करके रह गया था। अरे जोश में होश नहीं खोते, आराम से आराम से, सबको सब मिलेगा। कौन सब है? मैं ही हूँ। आई मीन आपको ही सब मिलेगा, आपको ही मिलेगा, उसने बोला था। और फिर वो आप आहिस्ता आहिस्ता जैसे अपनी शर्ट भी उतार रहा था। फिर लैंसन ने उसकी हेल्प भी की थी। हाँ, वो अच्छी वाइफ जो है ना। और वो अब दोबारा से उसके करीब ही आ रहा था और वो उसको किस करते करते उसकी शर्ट के बटन भी खोल ही रहा था। लेकिन ये क्या था? ये तुम इतने ज़्यादा स्टिकी स्टिकी क्यों हो रहे हो? उसने उसे टच किया था। तो क्या लुब्रिकेंट से तो ऐसे ही होता है ना? कौन सा लुब्रिकेंट? अरे वही वाला जो आप लाए हैं, आपने क्या ही बोला था ना वो लुब्रिकेंट है। देखिए मुझे पता है मैंने पहले गलती से उसको सिरप समझ लिया था, लेकिन मैं इतना पागल भी नहीं हूँ, मैंने गूगल से सर्च किया है लुब्रिकेंट क्या होता है और किस चीज़ के लिए यूज़ होता है। हाँ तो क्या किया फिर तुमने? wangxian अब उसकी तरफ देख रहा था। कुछ भी नहीं किया मैंने, बस उससे सारी बॉडी पे मसाज कर लिया है। अच्छा ना, देखिए अच्छी स्मेल है ना इसकी। और वैसे भी हम डिंग डोंग करने वाले हैं तो इससे फिर पेन नहीं होगा ना, कोई फ्रिक्शन नहीं होगी। और अब wangxian ने तो अपने बाल ही नोच डाले थे। ये तुम्हें करने को किसने बोला? किसी ने नहीं बोला, मैंने तो खुद किया। तुम मुझे ये बताओ, तुम क्या पढ़ते हो कॉलेज में? मैं अपने सारे सब्जेक्ट पढ़ता हूँ। नहीं तो क्या तुमने केमिस्ट्री में कम नंबर लिया है तो तुम्हें बायो भी नहीं आती? हाँ बायो पढ़ी है। वहाँ पे तुमने कोई भी रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में नहीं पढ़ा? हाँ पढ़ा है। किसका पढ़ा है? मेंढक का पढ़ा है, लेकिन वो तो कोई भी ल्यूब यूज़ नहीं करते और ना ही वो सिरप लेते हैं, ना ही वो कोई लुब्रिकेंट यूज़ करते हैं। वहाँ तो ऐसा कुछ भी नहीं था, तो मुझे कैसे ही पता चलता? हाँ मैं तुम्हारा क्या करूँ, तुम सच में पागल हो, रट्टू तोते कहीं के। ये इस चीज़ के लिए नहीं है जो तुमने कर लिया है। हाँ तो फिर किस चीज़ के लिए है? उठ जाओ, मैं बताता हूँ तुम्हें। wangxian उसे पकड़ के जैसे आप वॉशरूम में लेके जा रहा था। आप कहाँ लेके जा रहे हैं? चलो उतारो इसे। उसने एकदम से जैसे उसकी शर्ट उतार के फेंक ही दी थी और अब शॉर्ट्स की बारी थी। यहाँ क्या कर रहे हैं? यहाँ बहुत सर्दी है, यहाँ कुछ नहीं कर रहे। नहीं मैं तुम्हें बताता हूँ मैंने क्या ही करना है तुम्हारे साथ। उसने उसे शावर के नीचे खड़ा करके जैसे एकदम से उसे ऑन ही कर दिया था और पानी ठंडा नहीं था इसलिए लैनसैन उछला नहीं हो रहा, वो जैसे शावर जेल लेके तो उसे पूरी बॉडी पे लगाया जा रहा था। पागल कहीं के, गधे कहीं के, तुम बच्चे पैदा करके दोगे मुझे, तुम तो खुद एक बच्चे हो, मैं तुम्हें संभालूंगा या तुम्हारे पैदा किए हुए बच्चे। वो तेज़ी तेज़ी से बातें कर रहा था और साथ में उसको बात भी दिए जा रहा था और उसने जैसे उसे पूरा धो ही डाला था, बातों से भी और वैसे भी। और हाँ वो जैसे उसे बाथरोब पहना ही रहा था और लैनसैन को कुछ भी समझ नहीं आ रही थी। मुझे इतनी ठंड में क्यों ही नहलाया, बताता हूँ तुम्हें मैं। मुझे बताएं, मुझे नहीं पता ये क्या तरीका हुआ। हाँ मुंह से कुछ नहीं बता सकते। वो जो थी बताऊँ तुम्हें कहाँ यूज़ होती है, अभी बताता हूँ मैं। नौशान बाहर चला गया था और लैनसैन जो कि अभी तक वॉशरूम में खड़ा था और फिर उसने वो ल्यूब जो कि अब थोड़ा सा ही रह गया था उससे एकदम अपने हाथ पे ही डाला था और फिर वो लैनसैन के करीब ही आ रहा था। अरे जब दोबारा से मसाज करना था तो फिर नहलाया क्यों, चुप हो जा तुम। वो उसके करीब आ रहा था और लैनसैन जो क्या दीवार से ही जा लगा था। फिर वो शान जो कि अब अपना हाथ कहीं और ही लेके जा रहा था और लैनसैन जो एकदम से उछल पड़ा, गंदे कहेंगे क्या करने वाले हो आप। लेकिन वो कुछ भी रुका नहीं है और उसने जैसे आगे बढ़ के उसके होंठों पे किस करना शुरू कर दिया था और अब वो साथ में उसे रेडी भी कर रहा था। और लैनसैन जो कि पहले थोड़ा इरिटेट और बाद में जैसे हॉट ही फील कर रहा था। उसका हस्बैंड जो कि बस उसको ऊपर और नीचे दोनों साइड से तो प्लेजर ही दिए जा रहा था, वो उसको किस भी किए जा रहा था। और लैनसैन जो कि आप एकदम से भूल ही चुका था, वो भी तो अपना होश खो ही चुका था। उसने जैसे गर्मी के मारे वो बाथरोब एकदम से उतार के फेंक ही डाला था और वो किसी बंदर के बच्चे की तरह जैसे उससे लिपटने वाला था। अब पता चला तुम्हें कहाँ पे यूज़ होता है। हम्म, वो शान जो कि अब पूरा का पूरा हॉट ही हो चुका था और लैनसैन का भी तो यही हाल था। वो उसकी तरफ कभी खुलती और कभी बंद आंखों से देख रहा था और उसने बात चुपचाप सारी हिला दिया। तो ये पहले नहीं बता सकते थे? हाँ तो तुमने बताने कब दिया, पागल लड़के। वो ऐसे ही उसे आप अपने सही वाले एक हाथ से ही उठा के तो बेड पे ला चुका था और अब वो दोनों ही तो जैसे एक दूसरे के साथ बिजी हो चुके थे। हाँ लैनसैन जो क्या पूरी तरह रेडी था और उसकी लोअर बॉडी तो जैसे हार्ड ही हो रही थी। वुशियान ने अच्छा खासा ही तो उसे रेडी कर डाला था और वो जो आप खींच खींच के वुशियान को अपने ऊपर ही ला रहा था। क्या है, अभी काम ख़त्म नहीं हुआ, अब कौन सा काम रह गया, बस अब मेन काम ही तो रहता है ना। वो बेशर्मी से बोला था और शियान जो कि अब उसकी तरफ देख के विंकी कार के रह गया। अभी है थोड़ा काम माय लिटिल वाइफ।
वो खुद को भी अनड्रेस कर चुका था और फिर उसने खुद को भी रेडी किया था। हाँ हाँ उसी से पता तो होगा ना आप सबको, ज़्यादा बताने की क्या ज़रूरत है। और वो आप दोनों ही रेडी थे। अच्छा ये यहाँ के लिए है, ओह शुक्र है मैंने इसे पी नहीं लिया। हाँ तुमने मुझे तो पिला दिया, गंदे लड़के। अपने ये गंदे हाथ मुझे मत लगाइएगा, पता नहीं क्या क्या कर के आए आप, चाहे इसको धो के आए पहले। वो जो एकदम से सफाई पसंद ही बना था और wangxian को अब उसकी बात माननी पड़ी थी। वो गया था और अच्छे तरीके से अपने हाथ धो ही आया था। हम्म, बेटर, अच्छे तरीके से साफ होके मेरे पास आए, वो बोल रहा था और साथ में वो पूरा रेडी पड़ चुका था। उसे बहुत पेन हो रहा था और वो सच में अब रेडी था। ओके आ गया माय लिटिल वाइफ। wangxian अब उसके पास आ गया था और उसने जैसे अब दोबारा से ही उसे हॉट करना शुरू कर दिया था। वो उसे किस किए ही जा रहा था और फिर वो उसकी नेक पे भी आ गया था और लैन जो कि अब बहुत ज़्यादा ही एक्साइटेड हो चुका था। वो उसकी डिंग डोंग वाली मशीन तो उसे तंग ही कर रही थी ना। और फिर उसने wangxian को जैसे एक बात ही बोली, मुझे माफ़ करें ना। क्या? हाँ मुझे माफ़ करें, मैंने आपको माफ़ किया ना, मैं चाहता हूँ आप मेरे हुए तो मैं भी आपका ही हो जाऊँ, लेकिन फिर तुम्हें पेन होगा, फिर तुम उछलो कूदोगे, चीखें मारोगे और मेरी इज्जत का कचरा ही हो जाएगा। wangxian जो कि आप उसे प्यार करते करते आराम से बोला था, इट्स ओके, मैं नहीं करूँगा कुछ भी। और अब wangxian ने आहिस्ता आहिस्ता जैसे उसकी नेक पे किसी किया था और फिर उसने एकदम से बहुत जेंटल रहते हुए जैसे उसे मार्क भी काट डाला था। लेकिन भाई अब माँ की है तो दर्द तो होना ही था। और फिर लैन ने जैसे अपने नाखून आप wangxian को काट दिए थे। हे पागल जंगली कहीं के, कब से नाखून नहीं काटे तुमने? हाँ तो मुझे दर्द हो रहा है, मैं क्या करूँ? तुमने खुद ही बोला था करें तो मैंने काट दिया। हाँ मुझे नहीं पता था कि ऐसे फील होता है। चुप करो तुम, फौजी की वाइफ हो के ऐसे ही डरते रहते हो। ऐसे ही होगा तो फिर हमारे बच्चे कैसे होंगे? बच्चे? हाँ तुम्हें नहीं बच्चे चाहिए क्या? मैं अभी पढ़ रहा हूँ, मुझे डर लगता है। बस कहा दो तुम, डर लगता है डर लगता है। देख नहीं रहे, मेरा भाई तो है ना, वो भी तो पैदा करने वाला है। हाँ वो बड़े हैं तो तो क्या हुआ, मैं छोटा हूँ, कोई छोटे नहीं हो तुम, कर लोगे। तो शुरू करूँ मैं?
यस प्लीज़, उसने बोला था। और फिर वो शान जो कि इजाज़त पाते ही अब एकदम से मैदान फतह करने के लिए तैयार ही हो गया था। और फिर ना चाहते हुए भी लैन सैन ने कंट्रोल करते करते भी एक ज़ोरदार चीज़ जैसे मार ही डाली थी और वो शियान वहीं पर रुक गया। उसने उसके मुंह पे हाथ ही रख डाला था। आप तुमने कुछ किया ना, मैं सच में बहुत मारने वाला हूँ तुम्हें। हाथ धो दिया है, हाथ ही हो गया है, कौन सा ये पहली दफ़ा हो रहा है? हाँ पहली दफ़ा हो रहा है, लेकिन आपने बोला था कि उसके साथ पेन नहीं होती, लेकिन ये बहुत ज़्यादा पेनफुल है। वो जैसे आप तड़पे ही जा रहा था और वो शियान आप वहीं पे खड़ा रह गया था, आई मीन रुका रह गया था। आप ये सब अच्छा नहीं कर रहे मेरे साथ, ये बहुत ज़्यादा पेनफुल है। मैंने क्या ही सोचा था, मैंने कहा था वो वो पेन किलर होगा, उससे पेन नहीं होगा। हाँ आपने मुझे कैसे जैसे झूठे बाग ही दिखाए थे और आप क्या ही कर रहे हैं मेरे साथ आप। वो जैसे आप रोना शुरू हो गया और वो शियान जो कि आप रुकेगा नहीं, रो लो तुम, मैं नहीं रुकने वाला, बस बहुत हो गया, तुम्हारे नखरे नहीं ख़त्म होते। आप क्या मैं सारी ज़िंदगी ऐसे ही करता रहूँ, तुम्हारा वेट ही करता रहूँ? मेरे घर वाले मेरा जीना अजाब कर देंगे। ठीक है फिर तुम्हें इतना ही पेन होता है तो नहीं करता मैं, चला जाऊँ मैं। वैसे भी दादू कह रहे थे वो मेरी दूसरी शादी कर देंगे। ठीक है फिर मैं किसी मैच्योर सी लड़की से या कोई थोड़े बड़े मेगा से शादी कर लूँगा, कम से कम वो मुझे बच्चे तो देगा ना, तुम्हारी तरह रोए पीटेगा तो नहीं ना। मुझे क्या ही ज़रूरत है तुम जैसे छोटे काके को संभालने की। वो बोल रहा था और लैन जैन जो कि एकदम से डर गया। मैं आपकी जान ले लूँगा, खबरदार जो आपने किसी और के बारे में बात की। मैं ज़िंदा हूँ, मैं मर गया हूँ क्या? मेरे साथ ही करेंगे, मैं ही बच्चे पैदा करूँगा, सब करूँगा मैं, आप कोई दूसरी शादी नहीं करेंगे, नहीं छोड़ेंगे मुझे आप। हाँ तो फिर तुम करने देते नहीं हो, मैं फिर क्या करूँ? करें ना, कर क्यों नहीं रहे, चलें जल्दी करें, कर क्यों नहीं रहे? वो आप जल्दी जल्दी बोल रहा था और मुशियान को जैसे उसकी इस तरह बोलने पे हंसी आ गई। हाँ वो पागल है, बेवकूफ़ है, नादान है, लेकिन उससे प्यार भी इतना ही करता है। उसे पता था और वो भी उसे बिल्कुल नहीं छोड़ेगा, ये उसको भी पता था। वो आप दोबारा से जैसे उसके साथ इंटीमेट हो रहा था और फिर थोड़ी देर के बाद पेन जो कि कम होते होते ख़त्म ही हो गया था। और लैन सैन क्या फिर से वही टशन थे, वो बस मज़े किए जा रहा था और वो शान को बार बार किसेस भी किए जा रहा था। इट्स टू गुड, मुझे ये सब बहुत अच्छा लग रहा है। हम रोज़ किया करेंगे आपसे, एवरी डे। हाँ एवरी डे क्या, हाँ एवरी नाइट, सब करेंगे, रोज़ करेंगे, ये बहुत अच्छा है। वो जैसे अब खुशी खुशी बोले जा रहा था और दादू जो के बाहर फिर पानी पीने उठे थे, उन्हें उसकी आवाज़ें आई जा रही थी। तुम लोग सोए नहीं क्या अभी तक? उन्होंने छड़ी से दरवाजे पर नॉक किया था।
हाँ सो जाएंगे दादू, हम अभी खेल रहे हैं, हमारे खेलने का टाइम हो गया है। और दादू जो कि उनका दिल किया कि अपनी छड़ी से अपने सर पे मार ले। हाँ खेलते रहो मनहूसो कमीनों कहीं के, खेलते ही रहो, मुझे खेलने के लिए कभी कुछ ना देना। और वो ऐसे ही मुंह बना के बाहर अपने रूम में जा रहे थे और उन्हें क्या ही पता था अंदर कौन सा ही खेल चल रहा है। वो शियान जो के पास साहब होने ही वाला था डन और वो एकदम उसे छोड़ना चाहता था, लेकिन लैन जैन उसे पकड़ लिया। क्या है, कहीं जा रहे हैं आप? यहाँ पे ही रहें, इधर ही रहें। देखें साहब बहुत अच्छा लग रहा है, फिर मुझे सर्दी लग जाएगी। ये बहुत ज़्यादा हॉट है और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। तो वो बोल रहा था। फिर वो शियान जो के पास अपना सारा गोला बारूद उसके अंदर ही रिलीज़ कर चुका था और वो जैसे एकदम से अब उछलने वाला हो गया। ये क्या है? ये कुछ भी नहीं है, ये हमारे बेबीज़ हैं। कितने सारे बेबीज़ हैं और बेबीज़ क्या ऐसे गर्म लावा की तरह होते हैं? वो बोल रहा था और वो शियान जो क्या पास हंसने के अलावा कुछ भी नहीं कर सकता था। हाँ तुम्हें पता चल जाएगा, जाके कभी बुक खोल लेना, सब पता चल जाएगा। हाँ लेकिन वहाँ पे मेंढकों के तो चुप कर जाओ तुम, आप चुप हो जाओ नहीं तो मैं फिर से स्टार्ट हो जाऊँगा। उसने उसे डराया था और फिर वो जैसे अब लेट ही चुका था। लैन सैन ने उसे हग कर लिया था और वो दोनों अब दोबारा से एक दूसरे को किस ही कर रहे थे। ये बहुत अच्छा था, हम दोबारा करें क्या? कर लेते हैं, मेरे बाजू में दर्द हो रहा है। तुम्हारे तो जैसे डिमांड ख़त्म होती हैं ही नहीं। वो शान बोल रहा था। फिर उसने जैसे किस करते करते अचानक से हाथ उसकी चेस्ट पे लगा दिया था और वो उसके निपल को जैसे टच कर रहा था और लैन सैन जो एकदम से जैसे चीख मार के पीछे हुआ। क्या हुआ तुम्हें? मुझे यहाँ पे टच ना करें, मुझे बहुत पेन हो रहा है। अब यहाँ पे पेन हो रहा है क्या? क्यों? वो एकदम से परेशान हो गया था और उसने दोबारा से जैसे टच किया था और फिर से जैसे वो अब रो ही रहा था। ये बहुत पेनफुल है, मुझे पता नहीं क्या हो रहा है, मुझे दो दिन से यहाँ पे पेन हो रहा है। आ ओ नो, कहीं तुम्हें कुछ हो तो नहीं गया? क्या होना है मुझे? ओ नो, कहीं मुझे ब्रेस्ट कैंसर तो नहीं हो गया? वो जैसे परेशान हो गया बोला था। हाँ तो ब्रेस्ट कैंसर होने के लिए ब्रेस्ट का होना ज़रूरी है, तुम्हारे पास कहाँ से आई? हाँ तो जो भी है बस है तो सही ना, और यहाँ भी हो सकता है। अगर मैं मेगा हो के औरतों की तरह प्रेग्नेंट हो सकता हूँ, डिंग डोंग करवा सकता हूँ, तो क्या बिना ब्रेस्ट के ब्रेस्ट कैंसर नहीं हो सकता मुझे? देखें मुझे कितना पेन हो रहा है। ओह दूसरी साइड पे भी हो रहा है क्या? और उसने दूसरी साइड पे टच किया था और अब तो साथ में वो जैसे दर्द से रो ही रहा था और वो शियान बेचारा जो कि साथ में परेशान हो गया।
तुम फिक्र नहीं करो, मैं तुम्हें सुबह लेके जाऊंगा, टेस्ट करवा के लाऊंगा, तुम्हें क्या ही हो गया है, हम कोई टिंग डोंग नहीं करेंगे, हम आराम से सो जाएंगे, मेरा बच्चा आराम से सो जाओ तुम। उसने प्यार से जैसे उसको पिचकारा था और लैन सैन जो क्या मुंह बना के उसकी तरफ देख रहा था। मैं कोई बच्चा नहीं हूँ आपका, शर्म करें, मैं आपके बच्चे पैदा करने वाला हूँ और आप मुझे ही अपना बच्चा कह रहे हैं। हाँ वो जब पैदा करोगे तब देखी जाएगी, लेकिन अभी तुम मेरे प्यारे से छोटे से क्यूट से बच्चे हो, मेरी क्यूट लिटिल वाइफ। वो उससे जैसे अब दोबारा से हक कर चुका था और अब उसने बाकी का काम रोक ही दिया था। हाँ बस उसकी वाइफ को पेन है तो वो उसे और पेन क्यों ही दे, वो उसके पास ही है ना, बाद में करते ही रहेंगे, सारी लाइफ इसी काम के लिए तो है उनके पास। सी शी जो के आप सनी के मना करने के बाद जैसे इरिटेट ही हो चुका था। हाँ उसने तो क्या ही सोचा था कि वो उस लड़के को, हाँ क्या ही नाम था, खैर नाम में क्या ही रखा है, लेकिन वो जो भी क्यूट सा लड़का था उसको थोड़ा सा यूज़ ही कर लेगा। और जब से उसने विंग को देखा था फ़ोटो में नहीं बल्कि असल में, वो उसका पीछा भी तो कर ही रहा था ना अपने आदमियों के साथ। और उसने देखा था जब वो कॉलेज से निकलता था या फिर जब वो अपने हस्बैंड के साथ कहीं जा रहा होता था, वो कितना ज़्यादा ही क्यूट था और वो अपने उस छोटे से हस्बैंड का कितना ध्यान रख रहा होता था। और शीशी तो जैसे उस पर अपना दिल ही हार बैठा। हाँ सनी बेचारे का भी क्या ही कसूर है, इसको देख के तो कोई भी काबू से बाहर हो ही सकता है। खैर कुछ भी हो शीशी ये तुम्हें मिलना ही चाहिए। वो खुद से ही बात कर रहा था और फिर उसने सोच लिया था, हाँ वो सनी के लिए नहीं बल्कि खुद के लिए अब विंग को लाएगा, उसे वो चाहिए ही चाहिए। और फिर उसने अपने सारे आदमियों को बुला ही लिया था, इसको लेके आना है इसको, लेकिन वो तो ख़त्म हो गया ना बात सारी, कोई ख़त्म नहीं हुई, ये चाहिए मतलब चाहिए, उसने बोला था। और फिर अच्छे तरीके से विंग की तस्वीर उनको दिखाई दी थी, ये मुझे चाहिए, कहाँ लेकर आए, इसको लेके आ जाना तुम वहाँ पे जहाँ पे उसने बोला था। और वैसे भी अगर हम पकड़े भी गए तो उसी का नाम आएगा ना, क्योंकि रिजर्वेशन तो उसी के नाम से हुई है ना उस रूम की, उसने बोला था। और फिर वो कमीनगी से जैसे हंसने ही लगा। विंग और वांगची जो कि अब सुबह सुबह उठ चुके थे, वो रेडी हो रहे थे और फिर सनी जैसे उनके रूम में आया। मैं आ सकता हूँ क्या? हाँ आ जाएं। वांगची मैं जा रहा हूँ। क्यों, कहाँ जा रहे हैं आप? वांगजी ने एकदम पूछ लिया था। हाँ मैं आज वापस जा रहा हूँ, वो मैंने पेपर्स दिए थे ना, उनमें कुछ प्रॉब्लम है और मुझे वापस जाना पड़ेगा। चार पाँच दिन के लिए मुझे जाना ही होगा। I am sorry wing, जो कुछ भी हुआ मैं बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हूँ। वांग जी तुम भी मुझे माफ़ कर देना, जो कुछ भी हुआ मैं उसको बदल नहीं सकता, लेकिन आई होप तुम मुझे माफ़ कर दोगे। मैं बड़ा हूँ लेकिन फिर भी मैंने गलती की, तुम मुझे माफ़ कर दोगे ना? वो बोल रहे थे और अब वांग जी ने भी उन्हें आगे बढ़ के हक कर लिया। इट्स ओके मामू, मैंने आपको माफ़ कर दिया। Thank you, thank you so much. और अपना और अपनी वाइफ का ख्याल रखना। शायद मुझे आने में ज़्यादा ही टाइम लग जाए, लेकिन मैं बिल्कुल नहीं चाहूँगा कि मेरा ग्रैंडसन या ग्रैंड डॉटर बिल्कुल हर्ट हो या वो वीक हो। समझ गए तुम दोनों? मुझे अच्छा सा प्यारा सा बेबी चाहिए तुम दोनों का। वो बोलते हुए जा रहा था और उसने जैसे बाई बोला था और वो जैसे मुड़ा था उसकी आंख से दो आंसू ही टपके थे। क्या ही होता है और क्यों ही हमें वो लोग अच्छे लग जाते हैं जो हमारे लिए होते ही नहीं हैं, जो हमारी किस्मत में नहीं होते। और सनी भी तो आप विंग से दूर ही जा रहा था ना। हाँ उसे पता था ये गलत है, वो कभी उसका नहीं हो सकता। विंग और वांग जी एक दूसरे के साथ खुश हैं, वो एक दूसरे से प्यार करते हैं, वो कभी उनके प्यार को नज़र नहीं लगाएगा। हाँ वो कुछ नहीं करेगा। वो अपने दिल में दर्द महसूस कर रहा था और कहीं ना कहीं वो जैसे विंग को चाहने ही लगा था, लेकिन ये गलत है और जो चीज़ गलत हो उसे वहाँ पर ही रोक देना चाहिए ना। वो सबसे मिल के अब जा ही रहा था। हाँ उसने चार पाँच दिन का बोला था, लेकिन वो जानता था वो अब बिल्कुल नहीं आएगा। वो वहाँ पे कोई बिज़नेस स्टार्ट कर लेगा और वहाँ पे ही शादी कर लेगा और फिर अपने पापा को वहाँ पे बुला लेगा। या अगर वो यहाँ पे रहना चाहे तो उसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो जहाँ खुश रहें वहाँ रह सकते हैं। वो सबसे मिलकर अब जा रहा था और उसने मना ही कर दिया था, कोई उसे एयरपोर्ट पर छोड़ने नहीं जाएगा। विंग और वांगजी जो कि उसे बाय बोल रहे थे और मामा पापा भी और नानू भी जो कि थोड़े इमोशनल ही हो रहे थे और विंग ने आगे बढ़ के उनको आग कर लिया। क्या हो गया नानू, एक बार मैं ठीक हो जाऊँ ना, हमारी नन्ही सी परी यहाँ फिर नन्हा शहज़ादा आ जाएगा, फिर हम चलेंगे, हम सब अमेरिका चलेंगे और फिर सनी से मिल के भी आएंगे और वहाँ जाके उनकी शादी भी करके आएंगे। विंग जो कि नानू को चेयर अप कर रहा था और फिर नानू ने जैसे विंग के गाल पे किसी कर ली थी। तुम बहुत अच्छे हो लड़के, सच में तुम हमारे लिए एक ब्लेसिंग हो हमारी फैमिली के लिए। और मैं जानता हूँ सनी अब दोबारा इतनी जल्दी नहीं आएगा। इट्स ओके नानू, हम चले चलेंगे ना। वो उसे मना रहे थे और फिर नानू जो चुप ही हो गए थे और सनी जो क्या अब उनसे दूर ही चला गया था।
वांगजी और विंग जो कि अपने कॉलेज चले गए थे और फिर अभी वो कॉलेज से निकल ही रहे थे कि उन्हें wangxian की कॉल आ गई। हाँ बोले साले साहब, चैन नहीं है आपको? अरे मुझे चैन है, लेकिन तुम्हारे भाई को चैन नहीं है, वो सुबह से रोए जा रहा है। चलो आओ मेरे साथ चलो। कहाँ चलूँ आपके साथ? अरे आओ ना फिर मैं बताता हूँ। wangxian ने उन दोनों को बुला ही लिया था और वो गाड़ी लेके पहुँच चुके थे। लैन जो के बेड पे लेटा हुआ बस रो ही रहा था। क्या हो गया मेरे भाई को, क्या किया आपने इसके साथ? वो जाके जैसे उसे लिपट ही गया। वो चुन्नू, मुझे बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है। क्या मतलब पेन हो रहा है? इन्होंने आपके साथ टॉर्चर किया क्या? मैं आपको छोड़ूंगा नहीं बिल्कुल भी। आपकी हिम्मत भी कैसे हुई मेरे छोटे से भाई के साथ इतना जुल्म करने की? हे मैंने कोई जुल्म नहीं किया तुम्हारे भाई के साथ, और तुम जितने हो ना उतने रहो, छोटे हो ना छोटे बांध के रहो। तुमने मेरे भाई के साथ क्या किया जो उसे प्रेग्नेंट कर दिया? वही किया तुम्हारे भाई के साथ। आप अपनी ज़ुबान बांध रखना, नहीं तो मैं बहुत बुरे से पेश आऊँगा। तुम्हें जिस काम के लिए बुलाया वो करो, नहीं तो फिर दो हाथ पड़ेंगे ना तो अकल ठिकाने आ जाएगी तुम्हारे, पता चलेगा कैसे बड़ों के सामने ज़ुबान लड़ाते हैं। wangxian जो कि आप तेज़ तेज़ बोल रहा था और विंग ने उसे मुंह बना के देखा। गगा आप मेरे हस्बैंड को क्यों ही डांटे जा रहे हैं? और कौन से दो हाथ हैं आपके पास? एक ही हाथ है, दूसरा जो है वो नहीं चलता। हाँ तो ठीक है, एक ही हाथ दो बार मार लूँगा। मैंने तुम लोगों को क्यों ही बुलाया, लड़ने के लिए नहीं बुलाया। इसकी तबीयत ठीक नहीं है और मुझसे ड्राइव नहीं होती, तो इसलिए बुलाया कि चलो इसको लेके चलते हैं, इसको चेक करवाते हैं। मुझे लगता है शायद इसको ब्रेस्ट कैंसर हो गया है। क्या? विंग जो के शौक ही रह गया था और लैनसैन और वांगजी जो कि आप एक दूसरे की तरफ देख रहे थे। ये कैसे हो सकता है, ब्रेस्ट कैंसर कैसे हो सकता है गगा को? हाँ मुझे नहीं पता, इसको बहुत पेन हो रहा है, चलो ना लेके चलते हैं इसको। और पापा जो है वो ऑफिस चले गए, नहीं तो फिर मैं उनके साथ ही ले चलता। अब तुम चलोगे? हाँ हाँ चलें, क्यों नहीं चलेंगे। वो सब आप गाड़ी में बैठ के जा ही रहे थे। wangxian जो कि अपनी नन्ही मुन्नी वाइफ के साथ पीछे ही बैठेगा और विंग और वांगजी आके, और वो सब आप हॉस्पिटल में जा रहे थे लैनसैन को चेक करवाने के लिए क्या हर उससे कैंसर है कि नहीं है। कहीं वो सच में बीमार हुआ तो क्या ही होगा, बेचारा wangxian अकेला ही रह जाएगा, फिर वो मर जाएगा क्या। वो आप हॉस्पिटल में जा रहे थे और अभी वो थोड़ी दूर ही गए थे कि विंग को जैसे अब चक्कर ही आना शुरू हो गए थे। उसने गाड़ी रोकने के लिए बोला, क्या हुआ आपको क्यूटी? कुछ नहीं, मेरे सर में बस बहुत दर्द हो रहा है, मुझे चक्कर आ रहे हैं, मैं एक मिनट आता हूँ। वो गाड़ी से बाहर निकला था और वांगजी जो कि उसके साथ ही चला गया था।
और अब एकदम से जैसे लैन को फिक्र होने लगी, ये सार और वांगजी क्यों ही नहीं आ रहे, मुझे बहुत ज़्यादा ही फिक्र हो रही है, मैं अब भी आता हूँ। अरे तुम बैठो, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है। नहीं, मेरा बहुत ज़्यादा दिल घबरा रहा है, वो क्यों नहीं आ रहे? वो उनके पीछे ही चला गया था और wangxian जो क्या अब अकेले ही बैठा था, उसके बाजू में भी दर्द हो रहा था, वो भी जाके अब चेकअप करवा ही लेगा। वो सब आ ही क्यों नहीं रहे? वो यही सोच रहा था। तभी उसके पास एक अनजान आदमी आया था। उसने कार के विंडो के ऊपर नॉक ही किया था और wangxian ने फिर वो कांच नीचे किया था। जी बोलें, क्या आप मिस्टर वी हैं? उस आदमी ने उससे पूछा था जिसके फेस पे मास्क ही था। हाँ मैं ही मिस्टर वी हूँ, बोलें क्या काम है? और इससे पहले कि wangxian मज़ीद कुछ बोलता, उस आदमी ने तो एकदम जैसे उसके फेस पे कोई कपड़ा ही रख दिया था और अगले ही लम्हे wangxian जो कि बेहोश होकर कार की सीट पे गिर चुका था। और उस आदमी ने जल्दी से अपने साथियों को बुलाया, यही है वो, ले चलो इसे। हाँ यही है ना? वो दोबारा से आप तस्वीर देख रहे थे। हाँ बिल्कुल यही है, ले चलो इसे, इससे पहले कि इसके बाकी साथी आ जाएं। वो आप wangxian को लेके जा चुके थे और विंग जो के दो तीन उल्टियाँ करने के बाद वांगजी और लैनसैन के साथ अब वापस ही आया था। उन्होंने क्या ही देखा था, गाड़ी जो कि बिल्कुल वहीं खड़ी थी और wangxian कहाँ ही था। मेरा हस्बैंड कहाँ चला गया, मेरे हस्बैंड को क्या हो गया? लैनसैन जो कि एक था आप कि ऐसे ही छोटे बच्चों की तरह रोना पीटना ही शुरू हो गया था और उन्होंने बार बार wangxian को कॉल की, लेकिन कॉल तो मिल ही नहीं रही थी। और लैनसैन जो कि अब बस लोट पोट ही हुए जा रहा था, रो रो के उसका पूरा ही हाल हो गया था। अगर मेरे हस्बैंड को कुछ हुआ ना, मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा, तुम लोग क्यों ही चले गए और मैं भी तुम लोगों के प्यार में चला गया। मेरा हस्बैंड गुम हो गया, उसको किसी ने किडनैप कर लिया, हाय अब मेरा क्या हो गया, मैं तो मर जाऊंगा। वो ऐसे बस रोता पीटता वहीं पे बैठा हुआ था। और फिर वांगजी ने जल्दी से घर ही कॉल की थी। पापा लोग भी आ चुके थे, लेकिन wangxian का तो कहीं भी कुछ पता नहीं था, आखिर वो कहाँ ही चला गया और कौन ही उसे ले गया, और ना ही किसी किडनैप करने वाले ने उनसे कोई राब्ता किया था। उन्होंने पुलिस को इतला कर ली थी और वो सब अब घर ही आ चुके थे। लैनसैन जो कि अपना दर्द भूल के बाद साहब wangxian की तस्वीर को सीने से लगाए रोए जा रहा था। मैं मर जाऊंगा, मुझे नहीं पता, मेरे हस्बैंड को कुछ नहीं होना चाहिए, हाय उनकी इज्जत सलामत हो, कोई उनके साथ कुछ कर ना दे। वो ऐसे बोल रहा था जैसे wangxian कोई लड़की हो और ना चाहते हुए भी जैसे साहब की हंसी निकल गई थी।